बहन बता रहे हैं कि 40 साल से बहन की पूरी बॉडी पर बहुत बड़ी बड़ी गांठें थी और गर्दन पर गांठें बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी और जिसके कारण इनकी गर्दन अकड़ गई थी और गर्दन बिल्कुल भी नहीं घूमती थी और हर समय इनके बॉडी पर जलन रहती थी और फेस पर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो चुकी थी और पूरी बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन होता था बहुत ज़्यादा। और ये बता रहे हैं कुछ भी खाते थे पीते थे इनका पेन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था अपोस्टल जी। और ये बहन बता रही है इन्होंने डॉक्टर्स को दिखाया और डॉक्टर से बोला कि आपको टेस्ट करवाने होंगे और इन्होंने सारे टेस्ट करवाए और सारे टेस्ट की रिपोर्ट्स इनको हमेशा नॉर्मल आती थी। और ये बहन बता रहे हैं कि डॉक्टर ने इन्हें बोला कि अब आप कुछ भी साग सब्जी कुछ भी नहीं खा सकते, आपको केवल लिक्विड पे चलना है। और ये बता रहे हैं कि
और राइट, ये कुछ भी खा नहीं सकते थे।
जी अपोस्टल जी, और
और आप बता रहे हो पूरी बॉडी पे गांठें थी।
जी अपोस्टल जी, 40 साल से जी।
और कितने सालों से थी? 40 साल से।
और गर्दन पे बहुत बड़ी गांठ हो गई थी जिसके कारण गर्दन घूमती भी नहीं थी।
किन्नी उम्र है ਤੁਹਾਡੀ?
60 साल से ऊपर हो गई।
60 साल तो उत्ते है ਤੁਹਾਡੀ उम्र। आप समझ रहे हो, 60 साल की बहन है और 40 साल से पूरी बॉडी पे गांठें, उम्मीदें खो बैठा है।
बड़ा
अब 40 साल से है ही है, 60 साल की हो चुकी हूं, अब तो इसी के साथ ही जीना है, इसी के साथ ही मरना है। आप समझ रहे हो, जब इतना लंबा टाइम एक व्यक्ति के जीवन में ये चीजें हो तो उसके साथ एक मेंबर बन जाती हैं, इसी के साथ ही रहना है। 40 साल, और इसके कारण कुछ नहीं खा पाते थे, सिर्फ लिक्विड पे थे ये।
जी अपोस्टल जी, हाँ जी। और ये बहन बता रहे हैं कि अपनी प्रॉब्लम से परेशान होकर ये बहन कई बाबाओं के पास गई और जहाँ भी कोई बताता था वहाँ जाते थे और झाड़ा फूंक करवाया और जितनी भी कमाई इनकी होती थी वो सारा कमाई इनकी उन बाबाओं के पास उस इलाज में चली जाती थी अपोस्टल जी। और ये बहन बता रहे हैं कि और इनको ये पूरी उम्मीद खो चुके थे कि मैं अब ठीक नहीं हो पाऊंगी, इन्हें लगता था कि मेरी ज़िंदगी कुछ ही दिन की बाकी है।
उम्मीद खो बैठे सी।
मैं तो बहुत तंग, बहुत तंग थी, बहुत ज़्यादा। जब भी नहीं, जहाँ भी जाऊँ थी वही नहीं।
उनके आंसू बयान कर सकते हैं कि किस दुख से गुजर रहे थे। आप समझ रहे हो, इतने बुजुर्ग रो रहे हैं, उनके आंसू बयान कर पा रहे हैं। सिवा दवाइयां भी ली तुसी,
दवाइयाँ भी नहीं लगती थी, जमा भी नहीं लगाती, जो खाई जाऊँ थी अख जो थी खांदी खांदी भी।
ये बहन बता रहे हैं कि फिर इनकी बहू ने इन्हें प्रभु के बारे में बताया और ये बहन 4 साल पहले चंगेरा चर्च में यहाँ पर आए और इनने प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार सुनाया गया। और ये बहन बता रहे हैं उसके बाद ये लगातार संगति में बने रहे और विश्वास में बढ़ते रहे। और जब भी पास्टर जी घोषणा करते थे कि आपकी बीमारी आपको छोड़कर जा रही है, अपनी बीमारी जगह पर हाथ रखो,
हर बीमारी की सामर्थ को मैं आपकी लाइफ से तोड़ती हूँ यीशु मसीह के नाम से।
ये बहन विश्वास के साथ अपनी बॉडी पर हाथ रखते थे और उसे ग्रहण करते थे भविष्यवाणियों को। आज पूरे 3 साल हो चुके हैं, 3 साल से अपनी गांठों की समस्या से 40 साल की जो गांठें थी उससे कोई गांठ नहीं है, पूरी रीति से आजाद हो चुके हैं अपोस्टल जी, ये पूरी रीति से, कोई भी नहीं।
कोई गांठ नहीं है अब, पूरी बॉडी से गांठें जा चुकी हैं और अब लिक्विड नहीं है, अब एक खाना खा पा रहे हैं।
अब ये खाना खा पा रहे हैं सब कुछ। अपोस्टल जी की गर्दन पे बहुत बड़ी गांठ थी, उसकी रिपोर्ट में भी थी गांठ है, लेकिन अब वो गायब हो चुकी है।
और राइट, ये रिपोर्ट्स है, ये रिपोर्ट है जब गांठ थी गर्दन के ऊपर,
हाँ जी, गर्दन पे, और अब वो गांठ भी गायब हो चुकी है इनकी गर्दन से।
पूरी तरह से सारी गांठें गायब हो चुकी हैं।
जी भाई।
जोर से तारीफ करो कलीसिया। और अब आप खा भी पा रहे हो।
हाँ जी, खा ली जय मसीह की, जय मसीह।
हाँ, हुण तुसी खान भी लग गए हो,
हाँ, तो बहुत सारा कुछ खा ली मैं जी।
हुण सारा कुछ खा लेने हैं।
हाँ, तो सारा कुछ।
तारीफ करो प्रभु दे।